Hello and welcome friends, आप देख सकते हैं यह Google Sheet मैंने open कर रखी है और यहाँ पर हम आज क्या सिखेंगे कि हम currency का symbol यहाँ कैसे लगा सकते हैं यहाँ पर बात करें currency के symbol की तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ मैंने कोई amount लिखा हुआ है 6666 लेकिन यहाँ पर कोई भी currency का symbol हमें नहीं दिख रहा है currency का symbol कैसे आएगा यहाँ पर अगर मैं 7000 लिख देता हूँ और interface कर देता हूँ तो यहाँ पर कोई currency का symbol नहीं आ रहा है फिर यहाँ पर अगर 6000 लिख देता हूँ और enter कर देता हूँ तो कोई currency का symbol नहीं है इसी तरह से 10,000 यहां लिखता हूँ कुछ भी अगर मैं type करता हूँ तो currency का symbol तो नहीं आ रहा है कम से कम तो यह currency का symbol आएगा कैसे क्या setting करें कि यह currency का symbol हमारे पास आने लगे तो इसके लिए आपको selection में लेना है वो पार्ट जिस पार्ट में आप चाहते हैं currency का symbol जैसे मालीजी इस पूरे जो column है इसमें हम चाहते है currency का symbol I hope की row और column के बारे में आपको जानकारी होगी यहां पर A, यह देख सकते हैं यह B, यह C, यह सब columns है और यहां पर 1, यह 2, यह 3, यह सब rows है ठीक है तो यह column की बात करना है हम यहां column heading पर click कर दीजिए mouse से और इसके बाद आपको कहा जाना है आपको जाना है format पर और यहां आ जाना है number पर यह number पर देख सकते हैं यह automatic पर tick है यहां पर हमें क्या चाहिए हमें currency चाहिए तो यहां पर currency आ रही है ठीक है और अगर round figure में चाहिए तो round figure में यह लगा सकते है दोनों को करके दिखाता हूँ अभी अभी ये currency कर देता हूँ मैं यहाँ पर कर दिया मैंने currency देख सकते हैं यहाँ पर dollar आ रहा है dollars में आ रहा है amount ठीक है यहाँ पर 8000 लिखता हूँ dollars में आ रहा है लेकिन हम क्या है हम Indian है अगर आप किसी और country से belong करते हो तो वहाँ की currency आपको अगर किसी और country के हो तो आपको इसमें और countries के भी तमाम जो symbol है currency के वो सारे मिल जाएंगे और वहाँ से आप choose कर सकते हैं और ये currency का symbol लगा सकते हैं तो आप के country के currency के symbol यहाँ पर आपको मिल जाएंगे बहुत ही easily ठीक है अब क्या चाहता हूँ मैं यह देखिए यहाँ पर decimal में आ रहा है आप इसे round figure में अगर आप करना चाहें तो इसके लिए आपको format पर जाना है फिर number पर आना है और फिर यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा round यह देख सकते हैं currency rounded तो इस rounded पर आपको करना है click जैसे rounded पर click करेंगे तो यह point वाले जो हिसाब किताब है वो हट जाएगा यह देख सकते हैं point वाला जो आ रहा था अब यह confusion दूर हो गई होगी अगर वीडियो पसंद आती हो तो इसे share कर सकते हैं thank you for watching this video